दोस्तों नमस्कार, मैं हूं doctor Prahlad Prasad, general physician. दोस्तों आप लोग थंबनेल पे देख रहे हो मैंने क्या लिखा है, खाते हो बकरी की तरह और सूखते हो लकड़ी की तरह, ऐसा क्यों? दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा ना, बकरी का पेट कभी नहीं भरता, पूरा दिन वो खाती रहती है, खाती रहती है, कितना भी खिलाओ उसका पेट नहीं भरता है। तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो दिन भर कुछ ना कुछ खाते रहेंगे, खाते रहेंगे, फिर भी सूखते हुए जा रहे हैं। <laughs> न मांस बढ़ रहा है, ना वेट बढ़ रहा है, ना खून बढ़ रहा है, चेहरा सूखते जा रहा है, गाल धंसते जा रहा है, आंखें धंसती जा रही है, निस्तेज चेहरा निस्तेज होते जा रहा है, हड्डियों में, टांगों में, टखनों में कमजोरी आ गया है, चल नहीं पाते, दौड़ नहीं सकते, वजन काम उठा नहीं सकते, सीढ़ियों पर चढ़ नहीं सकते, और खाते हैं खूब, खाते रहते हैं कुछ ना कुछ बिंदास। तो दोस्तों आखिर इसके पीछे क्या कारण है, कौन सी रीजन है कि अब पूरा दिन खाने के बाद भी आपका शरीर नहीं लगता, आपको ताकत बल वीर्य की वृद्धि नहीं होती, खून मज्जा की वृद्धि नहीं होती, दिन ब दिन सूखते होते जा रहे हो, पतले होते जा रहे हो। तो दोस्तों आप लोग सारी बातें बताऊंगा, आप लोग मेरे वीडियो में एंड तक बने रहेंगे। और दोस्तों प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो देखे चले जाते हैं, आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते यार, अच्छी बात नहीं, आपसे बहुत उम्मीद रहती है। आप लोग मेरा हौसला अफजाई करें, चैनल को पहले सब्सक्राइब कर दें, आप नहीं तो आप लोग भूल जाते हैं, फिर बाद में वीडियो का आनंद लें। खाते हो बकरी की तरह, सूखते हो लकड़ी की तरह। दोस्तों बहुत हास्यास्पद बात है, लेकिन ये सत्य है, बहुत से लोग ऐसे मिल जाएंगे। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? पहला नंबर, या तो आपकी लाइफ स्टाइल दिनचर्या सही नहीं है, या गलत खान पान है। आप ज़्यादा फास्ट फूड, जंक फूड पूरा दिन खाते रहते हैं। आजकल लोगों का आदत है पूरा दिन जंक फूड, फास्ट फूड खाते रहते हैं, पूरे बकरी की तरह कुछ ना कुछ चबाते रहते हैं, हैं? <coughs> दूसरे माता है दोस्तों ड्रिंक, स्मोकिंग, नशा का सेवन, ये दोस्तों बहुत ही घातक चीज़ है, जिसकी वजह से आपका स्वास्थ्य डाउन होता है, कितना भी खाओगे आपको लगेगा नहीं। क्षय रोग का होना, दोस्तों क्षय रोग में आप <coughs> कितना भी खाओगे, कितना भी खाओगे आपको शरीर में नहीं लगता जब तक बीमारी ठीक नहीं होगा। तीसरी बात है दोस्तों लीवर ही कमजोर, तो आप लोग सुना है ना, लीवर फिट तो सब कुछ हिट। तो लीवर में और खाना पचने के बजाय खाना सड़ने लगता है, तो खून मज्जा बल बीज की वृद्धि नहीं करता, मांस नहीं बढ़ता, तरह तरह की बीमारियाँ उत्पन्न करता है, फलता पर शरीर में टॉक्सिन बढ़ जाते हैं, जिसको डिटॉक्स करना जरूरी है। पेटों में मलास मल जमा होना, कॉन्स्टिपेशन होना, कब्ज होना, ये सब रीजन है। बल, वीर्य, मांस, मज्जा, खून, हड्डी का विकास नहीं होता है, चाहे कितना भी खा लो। दोस्तों ये सब कारण बता दिया। यदि ऐसी से कोई आपको दिक्कत हो, आप डॉक्टर से मिलें, डॉक्टर दिखा लें, अपना सब कुछ चेकअप करा लें, सीबी चेक करा लें, हैं?
लीवर चेक करा लें, G P T S G O T check करा लें, सी आर पी टेस्ट करवा लें, ई एस आर टेस्ट करवा लें, यूरिन का टेस्ट करवा लें, एक्सरे करवा कर देख लें। हैं, ये तमाम चीज़ें आप जांच करा कराएंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि क्या कारण है खाने के बाद आपके शरीर में नहीं लग रहा है, आपका शरीर में वृद्धि नहीं हो रही है, शरीर में विकास नहीं हो रहा है, दिन ब दिन स्वास्थ्य गिरता ही जा रहा है। इस चीज़ का मैंने बताया कि बातों का आप लोग पालन करें और किसी डॉक्टर को दिखाएं, यदि ऐसा है तो आप निश्चय ही ठीक हो जाएंगे। खाने का आपका जो भी खाएंगे आपको लगेगा, आप बढ़ेंगे, वेट बढ़ेगा, मज्जा बढ़ेगा, बल वृद्धि बुद्धि सब कुछ बढ़ेगा, ठीक है। चलिए, यदि आप लोग मेरा सलाह अच्छा लगे जरूर चैनल को सब्सक्राइब करना है दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।